Hello friends, welcome back to our YouTube channel Vidya Mahasagar. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 12 Class-9 का HERON'S FORMULA, जिसका नाम है। सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे ट्रायंगल क्या होता है। Triangle, the plane closed figure with three sides and three angles is called as a triangle. यानी कि एक ऐसा फिगर जिसके तीन प्लेन के साथ तीन एंगल बने हो, यानी कि तीन साइड हो और तीन एंगल हो, एक दो तीन और एक दो तीन, तीन साइड के साथ तीन एंगल हो तो हम उसे कहेंगे क्या है, वो एक ट्रायंगल है। ठीक है, तो उसके बाद आता है टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स, यानी कि ट्रायंगल्स कितने टाइप के होते हैं। ये होते हैं दो टाइप के, बेस्ड ऑन साइड्स यानी कि कितनी साइड्स के बेस पे, और बेस्ड ऑन एंगल्स यानी कि एंगल के मेजरमेंट पे बेस पे। ठीक है, अब साइड्स के मेजरमेंट यानी कि ये तीन टाइप का होता है, इक्विलेटरल, आइसोसेलेस और स्केलन। इक्विलेटरल ट्रायंगल्स वो ट्रायंगल होते हैं जिसकी ऑल साइड से इक्वल होती हैं। क्या होती हैं? ऑल साइड्स इक्वल। ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल वो होता है जिसकी सारी साइडें इक्वल होती हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल वो होते हैं जिसकी टू साइड्स इक्वल होती हैं। क्या होती हैं? सिर्फ टू साइड्स इक्वल होती हैं। ठीक हो गया। और उसके बाद स्केलन ट्रायंगल वो होता है जिसके ऑल साइड्स क्या होती हैं, डिफरेंट होती हैं, यानी कि ऑल साइड से डिफरेंट, यानी कि ऑल साइड्स अनइक्वल लिख सकते हैं इसको। यानी कि अगर एक साइड तीन की है, दूसरी साइड चार की है, तो तीसरी साइड पांच की होगी। ठीक है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल में अगर एक साइड तीन की है तो तीनों साइड तीन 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 की होंगी। आइसोसेलेस ट्रायंगल में अगर एक साइड चार की है तो दूसरी साइड चार की होगी और तीसरी साइड चार नहीं होगी, यानी कि पांच हो सकती है, लेकिन दो साइड ही इक्वल होंगी। ठीक है, अब आते हैं बेस्ड ऑन एंगल्स। एंगल के बेस पे कितने ट्रायंगल होते हैं? एंगल के बेस पे होते हैं तीन triangle, acute angle triangle, right angle triangle और ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। जैसा कि आपको पता है कि एक एंगल के ट्रायंगल के अंदर सारे एंगलों का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। ठीक है, 180 डिग्री। अब आपको ये भी पता है कि एक्यूट एंगल क्या होते हैं, 0 टू 90 डिग्री, यानी कि 90 डिग्री से छोटे वाले जितने भी होते हैं वो सारे आपके एक्यूट एंगल होते हैं। यानी कि एक ऐसा एंगल जिसमें सारे एंगल जो होते हैं वो एक्यूट होते हैं, वो हम कहेंगे उसको एक्यूट एंगल ट्रायंगल। जैसे कि हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, वो एक इस टाइप का एंगल बनता है ट्रायंगल, एक्यूट, इक्विलेटरल ट्रायंगल के सारे एंगल 60 डिग्री के होते हैं। ठीक है, तो 60 डिग्री के होंगे तो 60 डिग्री के साथ साथ क्या होता है, उसमें सारे एक्यूट होंगे, तो 60 60 60 तीनों एक्यूट एंगल हैं, तो हम उसको कह सकते हैं acute angle triangle. Equilateral triangle की सारी साइडें इक्वल होती हैं तो सारे साइड सारे एंगल भी इक्वल होते हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड इक्वल होती हैं तो दो एंगल भी इक्वल होते हैं। और स्केलन ट्रायंगल में ऑल साइड अनइक्वल होती हैं तो कोई भी साइड कोई भी एंगल आपस में इक्वल नहीं होते हैं। ठीक है, ये आप याद रख लीजिएगा। अब आपको पता चल गया कि एक्यूट एंगल में सारे एंगल जो होते हैं वो एक्यूट होते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल में यानी कि ट्रायंगल में से कोई भी एक एंगल 90 डिग्री का होना चाहिए। ठीक है, ये एक राइट एंगल माना, उसमें एक 90 डिग्री का एंगल है तो हम उस ट्रायंगल को कह देंगे कि वो एक राइट एंगल ट्रायंगल है। ठीक है, अब आते हैं ऑब्ट्यूस एंगल पे। ऑब्ट्यूस एंगल एक ऐसा ट्रायंगल है जिसमें एक जो एंगल होगा वो ऑब्ट्यूस एंगल में होना चाहिए, यानी कि 90 से बड़ा, नहीं, यानी 90 से बड़ा और 180 से छोटा 91 से लेके 179 डिग्री तक। अगर कोई भी एंगल की मेज़रमेंट आती है एक ट्रायंगल के अंदर तो हम कह देंगे कि वो ट्रायंगल है आपका, वो एक ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल है, ठीक है? समझ गए? एक्यूट एंगल ट्रायंगल यानी कि जिसमें सारे एंगल 90 से छोटे होने चाहिए, एक्यूट एंगल होने चाहिए सारे एंगल, और राइट एंगल ट्रायंगल यानी कि सारे सारे एंगलों में से कोई भी एक एंगल अगर एक नाइन्टी डिग्री का होता है तो हम उस ट्रायंगल को कह देंगे वो राइट एंगल ट्रायंगल है। और ऑब्ट्यूस एंगल में कोई भी एक एंगल नाइन्टी डिग्री से बड़ा है तो हम कह देंगे उस ट्रायंगल को ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, ठीक है? अब पढ़ते हैं फॉर्मूले की ओर जो हमारे HERON'S FORMULA में यूज होने वाले हैं। अगर आपको एक ट्रायंगल की बेस और हाइट दी गई है तो आप सिंपल से फॉर्मूला लगा देंगे area of a triangle equal to half base into height करके आप डायरेक्ट उसका फॉर्मूला आंसर निकाल सकते हैं यूज करके। पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल होता है सम ऑफ ऑल साइड्स। अगर हमने तीन साइड मानी ए बी सी ट्रायंगल की, यानी कि एक हमारा ट्रायंगल मान लो ए ए है, इसकी एक साइड बी ए है, बी है और सी है, तीनों साइड ए बी सी, तो सम ऑफ ऑल साइड्स होता है पेरीमीटर, ठीक है। सेमी पेरीमीटर यानी कि जब सम ऑफ ऑल साइड्स का अपॉन टू करेंगे तो हमारा आता है सेमी पेरीमीटर, यानी कि पेरीमीटर अपॉन टू भी कह सकते हो इसको, आप क्या कह सकते हो पेरीमीटर बाय टू, यानी कि पेरीमीटर बाय टू भी क्या हो जाएगा आपका सेमी पेरीमीटर हो जाएगा, ठीक हो गया। अब आते हैं area of triangle by HERON'S FORMULA, यानी कि जब आपको हाइट नहीं दी रहेगी और तीनों साइड की मेजरमेंट दी रहेगी तो आप कैसे निकालोगे, तो आप निकालोगे HERON'S FORMULA का यूज करके। एरिया इक्वल टू होता है under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। अब आप कंफ्यूज ना हो तो एस यहाँ पर जो होता है वो होता है semi perimeter, A B C यहाँ पर जो होती है इस ट्रायंगल की तीनों साइड होती है, ठीक है। तो S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी ऐसे करेंगे। फिर आता है एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी कि जिसकी सारी साइडें इक्वल होता है वो होता है आपका root three one four side square, यानी कि अगर आपको साइड दी गई है तो इस फॉर्मूले का यूज करके आप इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं, अगर आपको एरिया दिया है तो इस फॉर्मूले का यूज करके आप उसकी साइड भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एक बार फटाक से रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से, ठीक है। ट्रायंगल क्या होता है, एक ऐसा क्लोज्ड फिगर जिसमें तीन साइड होती हैं और तीन एंगल होते हैं, उसे हम ट्रायंगल कहते हैं। ट्रायंगल दो टाइप के होते हैं, बेस्ड ऑन साइड्स और based on angle. Based on sides यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल, आइसोसेल ट्रायंगल और स्केलन ट्रायंगल। आइसोसेल जिसकी तीनों साइड इक्वल और तीनों एंगल इक्वल, आइसोसेल ट्रायंगल जिसकी दो साइड इक्वल और साथ में दो एंगल भी इक्वल, स्केलन ट्रायंगल जिसके ऑल साइड्स अनइक्वल यानी कि सारी साइड कोई भी साइड इक्वल नहीं होती और कोई भी एंगल इक्वल नहीं होता। और बेस्ड ऑन एंगल्स यानी कि पहला ट्रायंगल होता है acute angle triangle. Acute angle triangle वो होते हैं जिसमें सारे एंगल 60 डिग्री यानी कि 90 डिग्री से छोटे होते हैं, ठीक है। और राइट एंगल ट्रायंगल जिसमें से एक ट्रायंगल का कोई भी एक एंगल की मेजरमेंट 90 डिग्री होनी चाहिए, और ऑब्ट्यूस एंगल यानी कि कोई भी एक एंगल की मेजरमेंट 90 से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। फिर बाकी ये फॉर्मूले आप इन्हें लिख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, अपने ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास आपसे बनाए रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thanks for watching, take care, जय हिंद, जय भारत।